सबको जय मसीह की। मैं जतिन बब्बर। प्रभु आप सबको ब्लेस करे। आप सब जानते हैं कि प्रभु के वचन में लिखा हुआ है, हे बोझ से थके हारे लोगों, मेरे पास आओ, मैं तुम्हें शांति और चंगियाई दूंगा। तो आप सब ब्लेस हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम में। तो इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें और वीडियोस को लाइक करें। इस चैनल पे मैं प्रॉफिट बजिंदर सिंह जी की वीडियोस डालता हूँ। शेयर करने के लिए मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जो लोग प्रभु यीशु मसीह के बारे में नहीं जानते हैं या जिन तक सुसमाचार नहीं पहुंचा है, उन तक सुसमाचार पहुंचाया जाए।
सबको जय मसीह की। परमेश्वर की प्रेजेंस में आप सबका स्वागत है। मैं Pastor Sonia Narula आपको ब्लेस करती हूँ, आपको आशीषित घोषित करती हूँ और मेरी प्रार्थना है कि परमेश्वर का आत्मा आपकी ज़िंदगियों में काम करे। परमेश्वर का आत्मा जो आपकी बुलाहट है, उस बुलाहट को आप पर जाहिर करे और उस बुलाहट के अनुसार आप चल पाएँ अपनी ज़िंदगी में और गवाहियों के साथ वापस आएँ और आपको देखकर और भी लोग चेंज हों, परमेश्वर की अद्भुत महिमा तक पहुँच पाएँ। Hallelujah. जब हम पहला कुरिन्थियाँ दो उसकी बारह आयत को पढ़ते हैं कि परंतु हमने संसार की आत्मा नहीं, परंतु वह आत्मा पाया है जो परमेश्वर की ओर से है, कि हम उन बातों को जानें जो परमेश्वर ने हमें दी हैं। Hallelujah. जब परमेश्वर में हम आते हैं, परमेश्वर में हमारा चुनाव होता है, तो वो चुनाव खाली में नहीं होता, वो व्यर्थ नहीं होता। परमेश्वर ने हमारा चुनाव किया है एक योजना के तहत, एक बुलाहट के तहत कि परमेश्वर की हमारी ज़िंदगी में एक कॉलिंग होती है, एक काम होता है। जैसे परमेश्वर ने किसी को अपोस्टल, किसी को एज अ पास्टर, किसी को एज अ बिजनेसमैन, किसी को एज अ परमेश्वर ने चर्च के पीछे के कामों को करने के लिए चुना है, एज अ सेवादार चुना है। किसी को मीडिया में परमेश्वर ने चुना है कि वो मीडिया के द्वारा परमेश्वर के कामों को दुनिया तक पहुंचा पाए। इसी तरह से परमेश्वर की हर एक की ज़िंदगी में अलग-अलग योजना होती है। तो वो योजना कैसे पता चले कि परमेश्वर की बुलाहट है क्या? क्योंकि बुलाहट जो है वो एक आत्मिक चीज़ होती है और जो आत्मिक चीज़ें हैं, आत्मिक गिफ्ट्स हैं, आत्मिक दान वरदान है, ये सब हमें कब समझ आते हैं, हम कब रिसीव कर सकते हैं? जब परमेश्वर का आत्मा हमारे अंदर होता है। पुराने समय में हम देखते हैं कि एलिया के साथ, मूसा के साथ परमेश्वर का आत्मा उनके साथ रहता था, अपने भेदों को उन पर जाहिर करता था। परमेश्वर ने कहा कि मेरे स्वर्ग उठाए जाने तक, मेरे जीवित अपनी महिमा तक पहुंचने के बाद मैं अपना आत्मा सब मनुष्यों पर उंडेलूंगा, अपना आत्मा आप सब पर उंडेलूंगा और वो आत्मा अब तुम्हारे साथ नहीं, तुम्हारे अंदर, तुम्हारे बीच रहेगा, तुम्हारी इनर स्ट्रेंथ बनकर वो तुम्हारे अंदर रहेगा, तुम्हारी आत्मा को, तुम्हारी आत्मा को वो ट्रांसफॉर्म करेगा। Hallelujah. तो परमेश्वर का आत्मा अब हमारे अंदर है और परमेश्वर ने कहा मेरा आत्मा तुम्हारे अंदर रहेगा तो तुम आत्मिक चीज़ों को, आत्मिक दानों वरदानों को और अधिक रीति के साथ समझ पाओगे, परमेश्वर की बुलाहट को समझ पाओगे और परमेश्वर की बुलाहट के अनुसार तुम काम कर पाओगे। Hallelujah.
हम देखते हैं कि बहुत सी मिनिस्ट्रीज़ हैं वो इतनी फलदायी नहीं हो पाती हैं जितनी कि बहुत बड़े बड़े मैन ऑफ गॉड्स को हम जब देखते हैं कि परमेश्वर के अद्भुत काम उनकी ज़िंदगियों के ज़रिए होते हैं। हम देखते हैं कि पौलुस जो है उसने सबसे अधिक परमेश्वर के काम किए, उसकी मिनिस्ट्री सबसे अधिक इफेक्टिव रही। वो क्यों? क्योंकि परमेश्वर का आत्मा उसके साथ था। परमेश्वर ने तो कहा था कि जाओ और सब जगत में सब जगह पर मेरा इवेंजलिज्म करो, सुसमाचार सुनाओ। लेकिन हम पढ़ते हैं जब पौलुस के विषय में तो पौलुस एशिया में नहीं गया क्योंकि पवित्र आत्मा ने उसे एशिया में जाने के लिए मना किया था। अगर सोचो कि वो एशिया में चला जाता सुसमाचार सुनाने के लिए, प्रचार के लिए, और इतना फल ना लेकर आ पाता जितना वो कुरिन्थिया में, थिस्सलुनीकिया में और एरियाज में जाकर जितना उसने परमेश्वर का काम किया वो नहीं कर पाता। और उसकी मिनिस्ट्री जो सेवकाई है वो एज आ जैसे हम इतनी अफेक्टिव क्रिश्चियन जो मिनिस्ट्री हम किसी की देखते हैं तो वो पौलुस की है। तो वो इतना अफेक्टिव क्रिश्चियन और इतना अफेक्टिव सेवकाई के साथ वो हम आज उसे नहीं जान पाते। हम उसे जानते हैं एज अफेक्टिव प्रेरित क्योंकि वो पवित्र आत्मा के अनुसार चलाए चला। वो एशिया में नहीं गया क्योंकि उसे पता था कि परमेश्वर ने मुझे पवित्र आत्मा ने एशिया में जाने के लिए मना किया है। हर एक स्टेप जहाँ पर भी वो जाता था परमेश्वर की पवित्र आत्मा को आगे रख कर जाता था। लेकिन आज हम देखते हैं कि बहुत से लोग जो हैं वो सिर्फ वचन को ही समझते हैं कि सिर्फ वचन की स्टडी कर लो, बाइबल स्टडी कर लो, बाइबल में पीएचडी कर लो, उसी के द्वारा शायद हम परमेश्वर की बुलाहट को समझ सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है। हम चाहे बाइबल स्टडी कर लें, बाइबल में पीएचडी कर लें, अगर पवित्र आत्मा हमारे साथ नहीं है तो हम परमेश्वर की सामर्थ को ग्रहण नहीं कर सकते। हम परमेश्वर के जो वचन की सामर्थ है उसको भी हम अपना नहीं सकते, क्योंकि परमेश्वर ने जब कहा उजाला हो तो उस वक्त परमेश्वर के वचन के साथ साथ वहां पर पवित्र आत्मा भी मौजूद था। और जब पवित्र आत्मा की मौजूदगी में परमेश्वर ने वचन बोला कि उजाला हो, तब उजाला हुआ था। Hallelujah. उसी तरह से हमारी ज़िंदगियों में भी परमेश्वर की बुलाहट को समझने के लिए परमेश्वर के आत्मा की भरपूरी, परमेश्वर के आत्मा की प्रेजेंस का हमारी ज़िंदगियों में होना बहुत ज़रूरी है। हम बाइबल में भी बहुत से परमेश्वर के दासों के विषय में पढ़ते हैं कि दाऊद, रूत, मूसा के विषय में कि कैसे परमेश्वर ने अद्भुत काम उनकी ज़िंदगियों से किए। दाऊद जो है उसकी ज़िंदगी की सबसे फर्स्ट prayer जो थी वो यही थी कि परमेश्वर तेरा आत्मा मेरी ज़िंदगी से कभी भी अलग ना होने पाए। वो परमेश्वर की आत्मा के लिए इतना ज़्यादा सीरियस था कि वो उसकी फर्स्ट prayer रिक्वेस्ट ही यही थी। और हम देखते हैं कि एक दाऊद इतना इफेक्टिव क्रिश्चियन और इतना इफेक्टिव राजा रहा, उसने 66 फाइट्स लड़ी, एक भी लड़ाई नहीं हारा, अपनी पूरी ज़िंदगी के पूरे वर्ष उसने जिए, अपनी पूरी ज़िंदगी जीकर वो परमेश्वर के पास गया। उसके बच्चे ब्लेस हुए, परमेश्वर ने दाऊद को ब्लेस किया। वो क्यों? क्योंकि उसकी ज़िंदगी की सबसे फर्स्ट जो prayer रिक्वेस्ट वो यही थी कि परमेश्वर तेरा आत्मा मेरी ज़िंदगी से कभी भी अलग ना होने पाए। और जब हम डैनियल के विषय में पढ़ते हैं तो और उसके विषय में परमेश्वर ने कहा कि वचन में जब हम देखते हैं कि दानियल में एक उत्तम आत्मा रहता था, वो उत्तम आत्मा था जो दानियल ने ना केवल राजा के सपने को बताया बल्कि उसके अर्थ को भी बताया, और परमेश्वर ने उसे इतना अधिक ब्लेस किया, वो ऊंची पोस्ट पर पहुंचाया गया, ऊंचे ओहदे पर परमेश्वर ने दानियल को लगाया क्योंकि उसमें एक उत्तम आत्मा रहता था। Hallelujah. तो मैं आपको बताना चाहती हूँ कि यहाँ कहीं परमेश्वर का आत्मा है, वहाँ आज़ादी है, वहाँ छुटकारा है, वहाँ प्रोग्रेस है, वहाँ पर तरक्की है, वहाँ पर परमेश्वर की डिलीवरेंस है, वहाँ पर गवाहियाँ हैं। यदि परमेश्वर का आत्मा नहीं है तो वहाँ पर स्वतंत्रता नहीं, वहाँ पर आज़ादी नहीं है, वहाँ पर स्ट्रगल्स हैं, फ्रस्ट्रेशंस हैं, फाइट्स हैं। आप अपनी ज़िंदगी के हर एक स्टेप में फाइट करते हैं अगर परमेश्वर का आत्मा आपके साथ नहीं है। परमेश्वर ने कहा यहाँ कहीं परमेश्वर का आत्मा है वहाँ आज़ादी है। यदि आपको आपकी ज़िंदगी में आज़ादी चाहिए, अपनी ज़िंदगी की फेलियर्स से आज़ादी चाहिए, यदि आपको आपके बिजनेस में सक्सेस चाहिए, यदि आपको अपनी ज़िंदगी में शांति चाहिए, तो आपको पवित्र आत्मा चाहिए। सबसे पहले परमेश्वर की होली स्पिरिट चाहिए। Hallelujah. हम जब एक स्पिरिट फिल्ड पर्सन को देखते हैं तो हमें उससे ये पूछने की ज़रूरत नहीं होती कि क्या तुमने परमेश्वर का आत्मा पाया हुआ है। नहीं, वो सिंपली स्पिरिट फिल्ड पर्सन आपको एक सक्सेसफुल पर्सन दिखेगा अपनी ज़िंदगी के हर एक हिस्से में, चाहे वो मिनिस्ट्री हो, चाहे उसकी फैमिली हो, चाहे उसका परिवार हो, चाहे उसका पर्सनल एटीट्यूड हो, उसकी पर्सनैलिटी हो, आपको स्पिरिट फिल्ड पर्सन, एक परमेश्वर का उजाला, एक प्रकाश उसके चेहरे से, उसकी बातों से, उसकी पूरी ओवरऑल पर्सनैलिटी से आपको दिखेगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप जब एक नशे किए हुए व्यक्ति को देखते हैं तो क्या आप उसके पास जाकर उसकी स्मेल लेते हैं या फिर आप उससे पूछते हैं कि क्या तुमने नशा किया है? नहीं, उसका जो ओवरऑल एटीट्यूड है, उसका चलने का ढंग, उसकी बातचीत का ढंग, उसके कपड़े और उसका लड़खड़ाना हमें इस बात का प्रूफ दे देता है कि इस व्यक्ति ने नशा किया हुआ है, कि समथिंग रॉन्ग पावर ने उसे कंट्रोल किया हुआ है उसकी स्पिरिट को, कि वो किसी गलत इन्फ्लुएंस के अंडर आ चुका है। और उसी तरह से परमेश्वर का आत्मा है जो एक अद्भुत आत्मा है, जो एक सामर्थ है, जब हमारी ज़िंदगी में आता है तो वो हमारी ज़िंदगी को चेंज कर देता है परमेश्वर का आत्मा। तो परमेश्वर का आत्मा पाए हुए जन को ये बताने की ज़रूरत नहीं होती कि मैंने परमेश्वर का आत्मा पाया है। उसकी लाइफ बताती है कि हाँ, ये एक स्पिरिट फिल्ड पर्सन है, ये एम्प्टी स्पिरिट पर्सन है, ये स्पिरिट फिल्ड पर्सन है, इसकी लाइफ का आधार परमेश्वर है। जैसे हम हवा को देख नहीं सकते हैं, लेकिन हम उसके जो रिजल्ट्स हैं, उसकी फोर्स को हम ज़रूर महसूस करते हैं कि बहुत तेज़ जब हवा चलती है तो क्या हम हवा को देख सकते हैं? नो, हम उसकी एक फोर्स को हम देखते हैं। वो कैसे कि फ्लैग्स वेव कर रहे हैं बहुत तेज़ी से, कि जब हवा चलती है तो क्या है कि जो समुंदर में जो शिप है वो तैरना शुरू कर देते हैं। जब हवा बहुत तेज़ चलती है तो क्या देखते हैं हम कि जो पेड़ हैं वो झुकने शुरू हो गए हैं। मीन्स कि हम हवा को नहीं देख सकते, लेकिन उनके रिजल्ट्स को देखते हैं कि कैसे पेड़ झुकने शुरू हो गए हैं, जो फ्लैग्स हैं वो वेव कर रहे हैं और समुंदर में जो शिप है वो अपनी जगह से चलना शुरू हो चुका है। सो उसी तरह से परमेश्वर का आत्मा है, हम उसे देख नहीं सकते लेकिन उसकी सामर्थ्य अद्भुत है। वो असीम पावर रखने वाला आत्मा है। हम देखते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जब याकूब के कुएं के पास एक सामरी स्त्री के पास पानी पीने के लिए गया तो उसके उससे जब बातचीत कर रहे थे तो परमेश्वर ने स्पष्ट और सीधा वक्तव्य दिया था, स्पष्ट और सीधा कहा कि परमेश्वर पवित्र आत्मा है। Hallelujah. यूहन्ना चार उसकी चौबीस में परमेश्वर ने कहा कि परमेश्वर पवित्र आत्मा है। हम जब पवित्र आत्मा के विषय में बोलते हैं तो ये एक, ये कोई चीज़ नहीं, भी एक अलाइव है, पवित्र आत्मा अलाइव है, एक जिंदा है, एक सामर्थ है, ये एक व्यक्ति है। पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा, एक तीनों का सुमेल है जो हमारी ज़िंदगी में समाया हुआ है और हमें ब्लेस करता है, हमारी गवाहियों तक, हमारी बुलाहट तक पहुंचाता है। परमेश्वर ने कहा कि परमेश्वर पवित्र आत्मा है। Hallelujah. हम देखते हैं कि जब पवित्र आत्मा हमारी ज़िंदगी में आता है तो हमारी ज़िंदगियां चेंज हो जाती हैं टोटली। मैं जब परमेश्वर में आई नई नई थी और बपतिस्मा लेने के बाद जब परमेश्वर की सीरियसनेस का पता चला कि कैसे परमेश्वर में बढ़ना है, तो मैं कुछ घंटों प्रार्थना में बैठी हुई थी और प्रार्थना में बैठे जब कई घंटे बीत गए तो बिल्कुल टोटली परमेश्वर के साथ जब एक मन हो गई तो एकदम से मेरी आंखों के सामने इतनी रोशनी आई, इतना उजाला, टोटल वाइट हो गया सब कुछ कि मैं उस वाइटनेस के आर पार नहीं देख पा रही थी। मैं अपनी आंखों को प्रॉपरली खोल नहीं पा रही थी, इतनी रोशनी, इतना उजाला मेरे आसपास आ गया था। और उसके बाद परमेश्वर की सामर्थ मेरी ज़िंदगी पर, मेरे शरीर पर उस वक्त उतरी थी और मेरी ज़िंदगी टोटल ट्रांसफॉर्म हो गई उस दिन के बाद जब मैंने फर्स्ट एक्सपीरियंस परमेश्वर के आत्मा का किया था। और परमेश्वर के दास भी बताते हैं जो अपने लोगों को कि हम ये सिस्टम बना रहे हैं कि आने वाले समय में आप सब भी वहाँ पर प्रेयर कर पाएंगे जहाँ पर मैंने पहली बार परमेश्वर के आत्मा को पाया था, ग्रहण किया था। जब परमेश्वर के आत्मा के साथ जब मेरा इनकाउंटर हुआ था, उस स्थान पर आप भी बहुत जल्द पहुँचेंगे और वहाँ पर आप प्रेयर कर पाएंगे। Hallelujah.